हेलो फ्रेंड्स, लीलावती क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। और आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है ias का प्रशिक्षण किस तरीके से होता है। भारतीय प्रशासनिक सेवा में चयन जब हो जाता है तो उनका प्रशिक्षण पाठ्यक्रम क्या है, कितने चरणों में प्रशिक्षण होता है और प्रत्येक चरण की समय अवधि क्या होती है और कुल कितने अवधि में प्रशिक्षण होता है और प्रशिक्षण संबंधी विभिन्न आयाम क्या होते हैं। इन बातों पर इसलिए परिचर्चा की जा रही है कि बच्चों ने डिमांड की थी कि सर प्रशिक्षण के बारे में थोड़ा बताएं, और एक सामान्य व्यक्ति को पूरी जानकारी नहीं होती तो एक एवरेज डिटेल तो नहीं, एक विस्तृत जानकारी तो नहीं, एक सामान्य जानकारी मैं देने की कोशिश कर रहा हूं जो आपके लिए बड़ी यूजफुल है और साथ-साथ एक मोटिवेटिंग स्टोरी भी होगी आपके लिए कि आप अगर इस प्रतियोगी परीक्षा के लिए तैयारी करते हैं तो किस तरीके से आपका प्रशिक्षण होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं ias प्रशिक्षण। देखिए यहाँ Lal Bahadur Shastri राष्ट्रीय प्रशासन अकेडमी भारत सरकार, Lal Bahadur Shastri National देखिए एकेडमी ऑफ Administration, यहाँ जो प्रशिक्षण होता है वो ias का प्रशिक्षण होता है। भारतीय प्रशासनिक सेवा में चयन होने के बाद जो प्रशिक्षण केंद्र होगा वो Mussoorie में Lal Bahadur Shastri राष्ट्रीय प्रशासनिक अकेडमी है, वहाँ आपका प्रशिक्षण होगा। जो फाउंडेशन Training है वो 4 महीने की होती है। उसके बाद प्रथम चरण और द्वितीय चरण, दो चरणों में आपकी प्रोफेशनल Training, व्यावसायिक प्रशिक्षण आपका होता है, जो पहले चरण में 5 महीने और दूसरे चरण में 3 महीने का होता है। और जो दो व्यावसायिक चरण हैं उसके बीच में जो गैप है वो district training का होता है, जो 12 महीने का होता है। इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं कि फाउंडेशन 4 महीने, फर्स्ट पहले चरण का प्रोफेशनल 5 महीने, फिर दूसरे चरण का प्रोफेशनल 3 महीने और बीच में 1 साल के लिए जिला स्तर पर आपको प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। तो कुल जो प्रशिक्षण की अवधि है वो 24 महीने हुई। इनका डिटेल अब हम जानने की कोशिश करते हैं। जब UPSC एग्जाम कंडक्ट कराती है तो एग्जाम कंडक्ट होने के बाद जब फाइनल रिजल्ट आता है और जितने लोग भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए चयनित होते हैं उनका प्रशिक्षण संस्थान मैंने बता दिया Mussoorie में है। आप Mussoorie में वहाँ प्रशिक्षण लेते हैं। देखिए Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration, इसमें जो Training है, पहला मैंने क्या बताया था फाउंडेशन, फिर 2 स्पेल की प्रोफेशनल और बीच में district training. देखिए जो मेन ऑब्जेक्टिव है Training का वो क्या है, फर्स्ट स्पेल का जो Training है एकेडमी में फाउंडेशन, उसकी जो कोशिश होती है वो ये है कि जो भी न्यू इंट्रेंट हैं, जो प्रोबेशनर्स हैं, जो ऑफिसर्स ट्रेनी हैं, ओटीज हैं, उनको हम ओटीज ऑफिसर्स ट्रेनी बोलते हैं। जो ऑफिसर्स ट्रेनीज हैं वो भारत के संविधान के बारे में जाने, भारत की राजनीति के बारे में जाने, सामाजिक आर्थिक परिवेश के बारे में जाने, विधिक फ्रेमवर्क क्या है इंडिया का उसके बारे में जाने, जिसके बारे में वो ऑलरेडी पढ़ के आते हैं, लेकिन वहाँ एकेडमी में और विस्तृत चर्चा परिचर्चा की जाती है।
जो प्रोफेशनल जो भी कोर्स है, Training है, उससे पहले जो फाउंडेशन होता है, तो फाउंडेशन Training का उद्देश्य है कि जितने भी कैंडिडेट चुन के आते हैं उनमें एक टीम स्पिरिट की भावना हो, क्योंकि हर कैंडिडेट जो Mussoorie में प्रशासनिक सेवाओं में चयन होने के बाद प्रशिक्षण के लिए आता है, उसकी पृष्ठभूमि अलग-अलग होती है, वो अलग राज्य, अलग भाषा से आते हैं। और यहाँ क्या है, एक national spirit, national team building की बात की जाती है जो Foundation Course में उनके पाठ्यक्रम में शामिल किया जाता है कि वो अपने बारे में जाने, अपने देश के बारे में जाने, देशवासियों के बारे में जाने और अपने सहपाठियों के साथ एक ऐसा परिवेश क्रिएट करें जो अखिल भारतीय स्तर का हो। देखिए, जो फाउंडेशन Training होती है चार महीने की, उसमें कुछ को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी होती है और ये बड़ी मज़ेदार चीज़ है। अगर आपका चयन होगा तो को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी होती हैं, जैसे शॉर्ट वीकेंड होगा, उसमें Mussoorie हिमालयन रेंज में है, आप देख रहे हो, वहाँ आपको ट्रैकिंग पे लिया जाएगा। फिर हाई अल्टीट्यूड ट्रैकिंग पर आप जाएंगे, विलेज विजिट पर जाएंगे वन वीक के लिए, कुछ फीट्स होंगे उसमें। इंडिया डे बड़ा मेमोरेबल डे होता है, इंडिया डे मनाया जाएगा, Athletics meet होंगे। इस तरीके से बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं जो आपको बांधे रखती हैं और बड़ा इंटरेस्टिंग आपका ये फाउंडेशन Training होता है। फाउंडेशन Training में देखिए जो कोर्स है ना, वो मैंने बताया कि वो इस तरह से डिज़ाइन है कि ऑल इंडिया लेवल की अंडरस्टैंडिंग आ जाए। और फाउंडेशन Training उस वर्ष के लिए यूपीएससी जितने भी पद निकालता है उसमें क्लास वन के जितने भी लोग हैं, केवल भारत सचिवालय सेवा, इंडियन सेक्रेटेरिएट सर्विसेज को छोड़कर, चाहे वो ias हो, चाहे IPS हो, चाहे IFS हो या केंद्रीय सेवाओं के ग्रुप ए के लोग हों, सबकी Training एक साथ फोर मंथ्स की फाउंडेशन Training होती है। ये सारे लोग सचिवालय सेवाओं को छोड़कर सारे लोग एक साथ फाउंडेशन Training लेते हैं। चार सौ, पाँच सौ, छह सौ जितने लोग होते हैं वो एक साथ चार महीने का फाउंडेशन Training लेते हैं। और उसके बाद ias को छोड़कर बाकी जो लोग हैं वो अपने रिस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन में चले जाते हैं Training लेने। जैसे IPS वाले वल्लभ भाई पटेल एकेडमी हैदराबाद चले जाएंगे, तो सब लोग चले जाएंगे अपने अपने रिस्पेक्टिव Training इंस्टीट्यूशन में। केवल Mussoorie में बचेंगे भारतीय प्रशासनिक सेवा के लोग। फाउंडेशन Training के बाद वो यहाँ रुक जाते हैं फाउंडेशन Training के बाद, और फिर अपना प्रोफेशनल जो Training है जारी रखते हैं। तो फर्दर देखिए, आगे देखिए, आगे की जो बात होती है तो जितने भी ओटीज हैं, IAS प्रोफेशनल्स हैं, वो टू स्पेल Training मैंने बता दिया, टू स्पेल Training में जाते हैं। और इसी बीच में आपको पहले ही बताया था कि टू स्पेल Training के बीच में एक वर्ष की पूरी पूरी तरह से एक वर्ष का क्या होता है, वो district training या प्रैक्टिकल Training, इसको हम जिला प्रशिक्षण या क्षेत्र प्रशिक्षण या व्यावहारिक प्रशिक्षण के लिए हम रखते हैं टू स्पेल Training के बीच वाला जो गैप एक साल का होता है। देखिए, फर्स्ट स्पेल Training में जो ओटीज़ हैं उनको सिखाया जाता है कि आप सीआरपीसी के बारे में जानें, आईपीसी के बारे में जानें, लीगल सिस्टम के बारे में जानें, इकोनॉमिक प्लानिंग के बारे में जानें। ये सारी चीज़ें उनको फर्स्ट स्पेल प्रोफेशनल training में एकेडमी में सिखाई जाती है। तो अब वो फर्स्ट स्पेल की training के पश्चात जो भी भारतीय प्रशासनिक सेवा के सदस्य हैं उनको जिला स्तरीय प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है और ये सबसे लंबी अवधि तक चलने वाला प्रशिक्षण है। एक वर्ष का संपूर्ण प्रशिक्षण होता है। देखिए, जिलाधिकारी के रूप में, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के रूप में, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स के रूप में या फिर रेवेन्यू कलेक्टर के रूप में एक जिलाधिकारी को ढेर सारे ऐसे काम करने पड़ते हैं जो जिले स्तर पर समन्वयकारी काम होते हैं, कोऑर्डिनेटिंग फंक्शन होते हैं। वो एक सुपरवाइजर के साथ साथ कम कोऑर्डिनेटर भी होता है, टॉप कोऑर्डिनेटर। तो जिले स्तर पर जितने भी मंत्रालय विभाग काम कर रहे हैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार के, उन सब में समन्वय करने का काम जिलाधिकारी का होता है। नाम ही है जिला अधिकारी, इसीलिए जिले में जितने भी विभाग और मंत्रालय काम करते हैं उनके working procedure, working style, working scenario को उसे स्वयं जानना चाहिए, क्योंकि पर्यवेक्षण आप तभी कर सकते हैं जब आप उस काम को जानते हो। इसीलिए देखिए, अटैचमेंट training के दौरान, डिस्ट्रिक्ट training के दौरान, प्रैक्टिकल training के दौरान उनका अटैचमेंट विभिन्न विभागों में किया जाता है। तहसील स्तर पर किया जाता है ताकि तहसील के क्रियान्वयन को वह समझ सके। ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के साथ उनको अटैच किया जाता है। जिला परिषद, municipality, superintendent of police, police station, DRDA, इन सब के साथ वो अटैच होती हैं। जब संबद्ध होते हैं तो वहाँ की कार्यशैली को जानते हैं। उसके बाद अटैचमेंट के पश्चात उन्हें इंडिपेंडेंट चार्ज दिया जाता है। आप देखिए और समझिए। देखिए, पहले अटैचमेंट था, अब वीडियो के रूप में स्वतंत्र प्रभार है चार वीक के लिए। वो खुद वीडियो की तरह काम करेंगे, डिसीजन मेकिंग करेंगे। इंडिपेंडेंट चार्ज तहसीलदार के रूप में चार सप्ताह वो तहसीलदार के रूप में काम करेंगे। उसी तरह से सेटलमेंट training के रूप में एक सप्ताह काम करेंगे। देखिए, ये सारी चीजें, independent charge of assistant collector, assistant collector या डिप्टी कलेक्टर के रूप में, मजिस्ट्रेट के रूप में वो काम करेंगे। तो अब उनको प्रैक्टिकल training पहले तो अटैच किया जाता है, फिर उन्हें जिम्मेदारी दी जाती है। इस तरीके से इसको हम बोलते हैं प्रैक्टिकल training. जो काम उनको जिलाधिकारी बन के करना है उसके बारे में प्रशिक्षण दिया जाता है। इस प्रशिक्षण को समाप्त करने के बाद सेकंड स्पेल की training होती है, जो द्वितीय चरण का प्रोफेशनल प्रशिक्षण है, व्यावसायिक प्रशिक्षण है, वो प्रॉब्लम ओरिएंटेड होता है। अपने अपने स्टेट कैडर से डिस्ट्रिक्ट training प्राप्त करने के बाद जो ऑफिसर्स ट्रेनी हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं, वापस एकेडमी आ जाते हैं Mussoorie, और वहां उन्होंने जो प्रॉब्लम अपने फील्ड में फेस किया था अपने टीचर्स को या जो उनके प्रशिक्षक हैं उनके सामने वो समस्याएं रखते हैं और उस समस्याओं का वहां समाधान दिया जाता है कि वास्तविक समाधान इस तरीके से होना चाहिए था या आपको ऐसे काम करना चाहिए था। तो जो सेकंड स्पेल की व्यावसायिक training है वो प्रॉब्लम ओरिएंटेड है।
इसको पूरा करने के पश्चात एक UPSC एग्ज़ाम कराती है और उस एग्ज़ाम को प्रत्येक कैंडिडेट को क्वालिफाई करना होता है और वो सभी लोग क्वालिफाई कर भी जाते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो UPSC का एग्ज़ाम दे के आए हुए हैं। और उस क्वालिफिकेशन के बाद, क्वालिफाई करने के बाद, पास करने के बाद अब उनको वापस रिस्पेक्टिव स्टेट कैडर में भेज दिया जाता है, जहां वो उस राज्य को अपनी सेवाएं देते हैं। ये तो रहा पूरी तरह से प्रशिक्षण पाठ्यक्रम। लेकिन देखिए कुछ इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग रुचिकर चीज़ें भी हैं। आपको भारतीय प्रशासनिक सेवा अखिल भारतीय सेवा है, इसीलिए ऑल इंडिया कैरेक्टर का माइंडसेट होना चाहिए। तो ऑल इंडिया कैरेक्टर का माइंडसेट देने के लिए training प्रोग्राम के बाद आपको रिस्पेक्टिव स्टेट में जो पोस्ट दी जाती है वो आज एस डी एम आप काम करते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के रूप में काम करते हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रूप में काम करते हैं, सब कलेक्टर के रूप में काम करते हैं और तब उसके बाद आप डीएम और कलेक्टर के रूप में काम करते हैं। एक इंटरेस्टिंग बात जो छूट गई जिसे मैं बताना चाहता हूं वो है फर्स्ट स्पेल प्रोफेशनल training में आपको अखिल भारतीय दृष्टिकोण दिया जाता है। इसके लिए Bharath Darshan प्रोग्राम करीब 21 दिन का Bharath Darshan प्रोग्राम होता है जो मिनिस्ट्री ऑर्गेनाइज करती है और जितने भी ऑफिसर्स ट्रेनी हैं वो Bharath Darshan के लिए जाते हैं ताकि वो भारत के डाइवर्स कल्चर, रिच हेरिटेज को समझ पाएँ और एक समावेशी भारत, जो कि वो एज ए एज ए रेजिडेंट वो उत्तर प्रदेश के हो सकते हैं, बिहार के हो सकते हैं, केरल के हो सकते हैं, तमिलनाडु के हो सकते हैं, नागालैंड के हो सकते हैं और किसी और स्टेट में जाके काम उनको स्टेट कैडर में सेवाएं देनी पड़ सकती हैं। इसीलिए जो भारत का समावेशी संस्कृति है, समावेशी विरासत है, जो समृद्ध विरासत है, उसको समझने के लिए एक Bharath Darshan टूर आयोजित किया जाता है विंटर स्टडी टूर के नाम से। तो ये एक मौका मिलता है उनको भारत को देखने का, समझने का। तो हर किसी की तमन्ना होती है कि वो भारत को घूमे, देखे और समझे। अगर आप प्रशासनिक सेवा में चयनित हो जाते हैं तो आपकी ये इच्छा स्वयं पूरी हो जाती है। तो आप इसलिए भी मोटिवेट रहिए कि आपको Bharath Darshan प्रोग्राम दिया जाएगा और साथ-साथ ट्रैक आप करेंगे, जॉयफुल जर्नी करेंगे जो हिमालयज़ में हाई अल्टीट्यूड पे होती है, जिसमें सारी सुविधाएं आपको दी जाती हैं और सिखाया जाता है। साथ साथ पार्लियामेंट कैसे काम करती है इसको जानने के लिए ब्यूरो ऑफ पार्लियामेंट्री स्टडीज़ के साथ भी आपको कुछ समय देना पड़ता है। और साथ साथ जो इंडिया के हाईएस्ट डिग्निटरीज हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री से भी विचारों का आदान प्रदान करने का एक सामूहिक मौका मिलता है। इस तरह से आप देखें कि आपको एक अपेक्स ऑफिसर अंडरस्टैंडिंग, जो परम सोच है भारत के प्रति और एक अधिकारी को कैसे टीम स्पिरिट की भावना से काम करना चाहिए, उसका संवैधानिक दायरा क्या है, उसका विधिक दायरा क्या है, उसका परिवेश क्या है, इन सब के बारे में तैयार किया जाता है ताकि पूरे भारत का प्रशासनिक ढांचा जो टिका हुआ है उसको हम बोलते हैं आईसीएस और अब बोलते हैं IAS. तो ये जो इस्पाती ढांचा है जिसपे पूरा भारतीय प्रशासन दौड़ता है, वो एक गर्व की बात है। आप खुद को इसके लिए तैयार करिए, IAS को अपना लक्ष्य बनाइए और उसके साथ-साथ मोटिवेट होइए कि जब आपका चयन हो जाएगा तो आपको भी इन इन प्रक्रियाओं के द्वारा गुजरना पड़ेगा और एक आप सफल प्रशासक के रूप में अपना जीवन तैयार कर लेंगे। आपको भविष्य के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं और आप हमेशा अभिप्रेरित रहिए, मोटिवेटेड रहिए। Thank you.